Hello friends, welcome to SK creativity. आज हम एक गर्लिश टॉप बनाएंगे जो कि मैं एक पुरानी शर्ट से बनाऊंगी, जो कि जेंट्स शर्ट होती है, उसी के साथ ही मैं बनाऊंगी। तो ये मेरे पास एक शर्ट पड़ी है जो कि पुरानी नहीं है इतनी, काफ़ी खुली है, इसी इसे कोई डालता नहीं है। तो ये मेरे पास जो शर्ट है इसका फैब्रिक कॉटन फैब्रिक की है ये। तो इसी के साथ ही मैं एक गर्लिश टॉप बनाऊंगी। तो आइए देखते हैं और कैसे मैंने बनाया इसे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो शर्ट का सबसे पहले मैं इसका ना कॉलर निकाल लूँगी। सबसे पहले हमने इसकी कॉलर निकाल लेनी है और जिस भी नाप का आप बना रहे हो उसी नाप के हिसाब से आपने इसको कट करना है। तो कॉलर निकालने के बाद मैंने इसका तो इसका नेक देख लूँगी कितना मैंने नेक रखना है। तो थोड़ी सी ना मैं इसको शेप दे दे लूँगी नेक को, और तीरा भी जिस हिसाब से आपने रखना है उतना आप नाप लेके एक साइड से इसको कट कर लेना। तो एक साइड से मैंने इसका जो तीरा और जो इसका शोल्डर था वो मैंने कट कर लिया है और पलटा के दूसरी साइड से भी मैं इसको कट कर लूँगी। तो कटिंग हमने ध्यान से करनी है पूरे, ऐसे पलटा के और शोल्डर की कटिंग करके फिटिंग जितने जिस भी हिसाब से आप जिस नाप का बना रहे हो फिटिंग उसी हिसाब से आपने कट कर लेना है। तो ये कटिंग हमारी हो गई है और नेक को भी थोड़ी सी मैंने थोड़ी सी इसको शेप दे ली है। एक साइड को शेप देके दूसरा जहाँ से उसका जो कपड़ा निकला था दूसरी साइड उसके ऊपर रख के मैंने इसकी भी शेप दे ली है। तो ये कटिंग हमारी हो गई है। तो आइए इसको सिलना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसकी ये हाफ स्लीव की हाफ स्लीव्स की थी ये शर्ट जो थी, तो स्लीव्स में से ही मैं इसकी जो गले पे और शोल्डर पे पट्टियाँ लगाऊंगी वो इसमें से निकालूंगी जो इसकी स्लीव्स हैं। तो उरे पट्टियाँ मैंने कट कर ली हैं और एक पट्टी मैंने उरे बना ली है लंबी। तो गले पे मैं पहले उरे पट्टी लगा लेती हूँ, सी उल्टी साइड से मैं पट्टी लगाऊंगी और सीधी साइड को इसको आ, मोड़ लूँगी। तो जब भी आप गले पे या शोल्डर पे ऐसी पट्टी उरे पट्टी लगाओगे तो पट्टी थोड़ी सी हमने खींच के रखनी है। और छोटे छोटे मैंने कट लगा लिए हैं इसमें और सीधी वाली साइड को इस पे इसको मैं पलटा लूँगी। तो ये देखो ऊपर वाली साइड मैंने इस पर सॉरी ऊपर वाली साइड मैं इस पर सिलाई लगा दूँगी और बाद में ना इस पर हम लेस लगाएंगे ताकि ये और ट्रेंडी लगे, हमारी जो ये टॉप हम बना रहे हैं बहुत सुंदर लगे।
और ये मैंने नेक पे इस पे पट्टी लगा ली है। अब दोनों शोल्डर पे भी मैं ऐसे ही पट्टी लगा लूँगी सेम इसी मेथड से उरे पट्टी कट करके और उल्टी साइड से रख के और सीधी साइड को मैं इसको मोड़ लूँगी और ऊपर इसके एक सिलाई लगा दूँगी फिनिशिंग वाली। तो ये देखो दोनों साइड मैंने इसकी पट्टियाँ जो थी उरे वो मैंने लगा ली हैं। अब इसके बैक साइड पे ना थोड़ा सेंटर करके बैक वाला जो पल्ला है और इसका कमर का निशान लगाकर चौदह इंच का मैंने निशान लगाया है, चौदह इंच पे और तीन इंच तीन तीन इंच दोनों साइड को छोड़ के यहाँ पे मैं ना छोटा सा एक ब्रीक सा इलास्टिक डाल दूँगी ताकि ये और खूबसूरत लगे हमारा टॉप। तो ये मैंने तीन तीन इंच छः इंच निशान लगा के जितना भी इलास्टिक हमारा लगेगा, इसका कोई मेजरमेंट नहीं है, खींच के जितना भी हमारा लगेगा उतना इलास्टिक मैं इसमें लगा लूँगी। तो ये देखो, ये मैंने इलास्टिक इसमें लगा लिया है। तो पीछे से चुन्नट आ गई ना तो बहुत ही सुंदर लग रहा है अब ये। तो इसके नीचे घेरे पे मैं और गले में ये ब्रीक लेस लगा दूँगी। ये देखो, ऐसी कॉटन की जो लेस होती है ना, ऐसी मैं इस पर लेस लगा दूँगी ताकि ये और सुंदर लगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और ऐसे ही यूज़फुल वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर बने रहना। और तो ये साइड की सिलाई मैं लगा लूँगी, जैसा जितना भी हमारा नाप है उसी हिसाब से हमने इस पर मेजरमेंट करके इस पर साइड से जो फिटिंग वाली सिलाई है ना वो लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर हमारा ये टॉप बन के तैयार हो जाएगा। तो ऐसी कोई शर्ट आपके पास भी पड़ी हो तो आप गर्लिश का टॉप गर्ल्स के लिए ऐसा टॉप बना सकते हो। तो ये देखो, पहनने के बाद कुछ ऐसा लुक आया इसका और बहुत ही सुंदर लगा। आप जीन्स के साथ इसको वेयर कर सकते हो और बहुत ही सुंदर लगता है। और जो हमारी पुरानी शर्ट वे, वेस्ट होती है वो भी हमारी काम आ जाती है। तो आप बताना आपको कैसा लगा ये वीडियो। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.